नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
वैक्सीन के लिए भारत बायोटेक ने वाशिंगटन यूनिवर्सिटी के साथ किया समझौता। भारत बायोटेक ने वाशिंगटन विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ मेडिसिन के साथ कोविड 19 की एकल खुराक वैक्सीन चीफ एडिनोवायरस के लिए एक लाइसेंस समझौता पर हस्ताक्षर किए। भारत बायोटेक द्वारा जारी विज्ञप्ति के मुताबिक कंपनी के पास अमेरिका, जापान और यूरोप को छोड़कर अन्य सभी बाजारों में वैक्सीन के वितरण का अधिकार होगा। कंपनी ने बताया कि इस वैक्सीन के पहले चरण का परीक्षण सेंट लुइस विश्वविद्यालय की इकाई में होगा, जबकि नियामक मंजूरियां हासिल करने के बाद भारत बायोटेक अन्य चरणों का परीक्षण भारत में भी करेगी। झारखंड के सरकारी स्कूलों के बच्चे बनेंगे हेल्थ एम्बेसडर। झारखंड के सरकारी स्कूलों के बच्चे हेल्थ एम्बेसडर बनेंगे। हर स्कूल के दो छात्र छात्राओं का हेल्थ एम्बेसडर बनाया जाएगा। सबसे पहले इन हेल्थ एम्बेसडरों को स्वास्थ्य संबंधी जानकारी दी जाएगी। इसके बाद ये अपने स्कूल के साथियों से स्वास्थ्य की जानकारी शेयर करेंगे। बता दें कि हर स्कूल से दो दो शिक्षकों को मास्टर ट्रेनर की ट्रेनिंग दी जा रही है। ये बच्चों को हेल्थ एम्बेसडर बनाएंगे। सूत्रों के अनुसार मास्टर ट्रेनर हेल्थ एम्बेसडर को किशोरावस्था में छात्र छात्राओं में होने वाले बदलाव, एग्रेशन, फिजिकल, सोशल, इमोशनल एवं मेंटल हेल्थ के बारे में जानकारी देंगे। शिक्षा मंत्री ने वादा निभाया, मैट्रिक व इंटर टॉपर को गिफ्ट किए कार। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने अपना वादा निभाया है। उन्होंने जैक बोर्ड दसवीं और बारहवीं की 2020 टॉपर किए विद्यार्थी को कार गिफ्ट किए हैं। बता दें कि विनोद बिहारी महतो के जयंती समारोह के मौके पर उन्होंने मैट्रिक के बोकारो टॉपर को बाइक भी दी है। साथ ही साथ पचहत्तर प्रतिशत अंक के साथ पास करने वाले 350 छात्रों को साइकिल देकर पुरस्कृत किया। शिक्षा मंत्री ने वर्ष 2021 की जैक बोर्ड परीक्षा में मैट्रिक इंटरमीडिएट के ओवरऑल स्टेट टॉपर को गोद लेने की घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि पूरी पढ़ाई का खर्च खुद उठाएंगे। झारखंड में ग्यारह सौ इकतालीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से अठहत्तर, चतरा तीन, देवघर इक्कीस, धनबाद बासठ, दुमका बाईस, जमशेदपुर एक सौ इकतीस, गढ़वा इकतीस, गिरिडीह इक्कीस, गोड्डा सत्रह, गुमला चौदह, हजारीबाग इकतालीस, जामताड़ा तीन, खूंटी छप्पन, कोडरमा बाईस, लातेहार छः, लोहरदगा अट्ठाईस, पाकुड़ बारह, पलामू तीस, रामगढ़ तीस, रांची चार सौ तेरह, सरायकेला खरसावां पच्चीस, सिमडेगा पाँच, पश्चिमी सिंहभूम से सत्तर मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या पचहत्तर हजार नवासी है, जबकि इकसठ हजार पाँच सौ उनसठ लोग स्वस्थ हुए और छह सौ अड़तालीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या संतावन लाख तीस हजार एक सौ चौरासी है, जबकि छियालीस लाख इकहत्तर हजार आठ सौ पचास लोग स्वस्थ हुए और इक्यानवे हजार एक सौ तिहत्तर की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस छियासी हजार सात सौ तीन मिले हैं, जबकि सतासी हजार चार सौ अंठावन लोग स्वस्थ भी हुए हैं।
झारखंड में बुधवार को तीन की मौत हुई है, जो पूर्वी सिंहभूम से एक, रामगढ़ से एक, पश्चिमी सिंहभूम से एक की मौत हुई है। राज्य में बारह सौ बत्तीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस रांची चौंतीस सौ इक्यानवे, पूर्वी सिंहभूम चौबीस सौ अंठावन, धनबाद एक हज़ार चालीस, हजारीबाग छः सौ बाईस, कोडरमा छः सौ नौ, सरायकेला पाँच सौ दो, बोकारो चार सौ उनचास, पश्चिमी सिंहभूम चार सौ बत्तीस, गुमला तीन सौ बयालीस, रामगढ़ तीन सौ चार, चतरा दो सौ अठहत्तर, खूंटी दो सौ उनसठ, लोहरदगा दो सौ चौंतीस, गिरिडीह दो सौ बत्तीस, गोड्डा दो सौ चौबीस, dumka दो सौ उन्नीस, सिमडेगा दो सौ आठ, लातेहार दो सौ, पलामू दो सौ, देवघर एक सौ अठासी, गढ़वा एक सौ इक्यावन, जामताड़ा एक सौ सोलह, पाकुड़ एक सौ एक, साहेबगंज से बानवे मरीज एक्टिव हैं। राशन कार्ड के लिए रांची में आज कैंप का आयोजन। राशन कार्ड बनवाने के लिए 24 सितंबर गुरुवार को रांची में कैंप लगाया जा रहा है ताकि योग्य लाभुकों को राशन कार्ड उपलब्ध कराकर राशन दिया जा सके। 30 सितंबर तक इसके लिए आवेदन किए जा सकते हैं। योजना का लाभ लेने के लिए आवेदन ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से किए जा सकते हैं। ऑनलाइन के लिए W W W dot Aahar dot Jharkhand dot G O V dot in पर किया जा सकता है। हाई कोर्ट के आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देगी हेमंत सरकार। नियोजन नीति के तहत राज्य में होने वाली नियुक्ति रद्द करने के हाई कोर्ट के आदेश को झारखंड सरकार सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देगी। यह जानकारी झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने खुद दी है। इसके अलावा उन्होंने कहा है कि सहायक पुलिसकर्मियों की सेवा जारी रखने के लिए अवधि विस्तार देने का निर्देश भी अधिकारियों को दे दिया गया है। सहायक पुलिसकर्मियों का आंदोलन समाप्त। अस्थायी नौकरी, वेतनमान सहित विभिन्न मांगों को लेकर बीते 12 सितंबर से मोराबादी मैदान में डटे सहायक पुलिसकर्मियों का आंदोलन समाप्त हो गया है। पेयजल मंत्री मिथिलेश ठाकुर से हुए वार्ता के बाद आंदोलनकारी मान गए। प्रतिनिधि मंडल में सम्मिलित मंडल ने बताया कि मंत्री को आठ सूत्री मांग पत्र सौंपे गए थे, जिसमें सरकार की ओर से तत्काल दो साल का सेवा विस्तार का निर्णय लिया गया। साथ ही मंत्री ने आश्वासन दिया है कि वेतनमान व अन्य मांगों को लेकर सचिव स्तर की एक कमेटी बनाई जाएगी। कमेटी पंद्रह दिनों में रिपोर्ट सौंपेगी। इस आधार पर तय होगा कि सहायक पुलिसकर्मियों की कितनी सुविधाएँ व वेतनमान मिले। स्कूल खोलने पर विचार कर रही है सरकार, जरूरी सुरक्षा की सरकार कर रही समीक्षा। राज्य सरकार अगले महीना से स्कूल खोलने पर विचार कर रही है। इसके लिए दूसरे राज्य जहां 21 सितंबर से स्कूल खोले गए हैं, वहां की रिपोर्ट मंगाई जा रही है। सरकार इस आधार पर समीक्षा करेगी, जिसके बाद स्कूल खोलने पर अंतिम निर्णय लिया जाएगा। बता दें कि शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने इसकी पुष्टि की है। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि बच्चों की सुरक्षा सबसे जरूरी है, सुरक्षा की समीक्षा की जा रही है। प्रोन्नति से प्रधानाध्यापक का पद भरने की मांग संघ। झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष राजेंद्र शुक्ला ने बुधवार को राज्य के शिक्षा मंत्री को पत्र लिखा है। पत्र के माध्यम से मांग की है कि मध्य विद्यालय के प्रधानाध्यापक का पद जो पूर्व से निर्धारित है, उस पद को ग्रेड चार में कार्यरत शिक्षकों से प्रोन्नति के पश्चात ही भरा जाए। इस पद पर सीधी नियुक्ति व बहाली का उन्होंने पुरजोर विरोध किया है। उन्होंने शिक्षा मंत्री को भेजे पत्र में कहा है कि अभी तक उन्नीस सौ तिरानवे नियमावली के द्वारा शिक्षकों का प्रोन्नति दी जाती है। इस नियमावली में प्रधानाध्यापक का पद प्रोन्नति से भरने का ही प्रावधान है।
मंत्री रामेश्वर से मिला शिक्षकों का प्रतिनिधिमंडल। झारखंड उच्च न्यायालय द्वारा नियोजन नीति को निरस्त करने और शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया को रद्द करने के दिए गए फैसले से प्रभावित शिक्षकों के एक प्रतिनिधिमंडल ने बुधवार को रांची में प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष सह राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव से मुलाकात की। शिक्षकों के प्रतिनिधिमंडल ने मंत्री उरांव को यह जानकारी दी कि इस पूरे प्रकरण में उनका कोई दोष नहीं है, इसलिए उनके वेतन भुगतान पर कोई अंकुश न लाई जाए। बता दें कि शिक्षकों के प्रतिनिधिमंडल को मंत्री रामेश्वर उरांव ने भरोसा दिलाया है कि सरकार उन सभी के साथ है। उन्होंने कहा कि इस संबंध में वे मुख्यमंत्री hemant Soren से भी बात करेंगे और यह कोशिश की जाएगी कि उनकी नौकरी खत्म न हो। सरना कोड लागू करने की मांग को लेकर बुधवार को आदिवासी कल्याण व सुरक्षा समिति घाघरा पंचायत के बैनर तले सैकड़ों महिला पुरुष ने एक विशाल रैली निकाली। रैली में सम्मिलित लोग सरना झंडा, बैनर, पोस्टर लेकर सरना कोड लागू करो आदि के नारे लगाते हुए चल रहे थे। झारखंड विधानसभा का तीन दिवसीय मानसून सत्र कई मायनों में सार्थक रहा। इस छोटे से सत्र में नौ विधेयकों को मंजूरी दी गई। हालाँकि प्रश्नोत्तर काल की कार्यवाही बाधित रहने के कारण आम जन के कई ज्वलंत प्रश्न दब गए। बता दें कि 18 सितंबर से आहूत तीन दिवसीय सत्र में 70 अल्पसूचित प्रश्न, इकसठ तारांकित और 29 अतारांकित प्रश्न स्वीकृत किए गए, जिनमें से हंगामे के बीच दो अल्पसूचित प्रश्नों के उत्तर सभा में दिए गए। रेलवे बोर्ड के चेयरमैन से झारखंड में लोकल ट्रेन चलाने की मांग। सांसद रांची के सांसद संजय सेठ ने बुधवार को दिल्ली में रेलवे के चेयरमैन विनोद कुमार यादव के साथ बैठक कर रांची के यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए विभिन्न जगहों के लिए ट्रेन चलाने की मांग रखी है। सेठ ने रांची, लोहरदगा, दुमका, हावड़ा, दिल्ली, जयनगर, जनशताब्दी, पटना, डाल्टनगंज की ट्रेनों को जनहित को ध्यान में रखते हुए जल्द चलाने की मांग की। मनरेगा और प्रधानमंत्री आवास योजना को लेकर कोडरमा डीसी ने की समीक्षा बैठक। कोडरमा उपायुक्त रमेश घोलप की अध्यक्षता में बुधवार को मनरेगा, प्रधानमंत्री आवास योजना, ग्रामीण स्वच्छ भारत मिशन एवं चौदहवें वित्त आयोग से संबंधित बैठक का आयोजन किया गया। समीक्षा के क्रम में सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी, प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी को जल्द से जल्द लंबित योजनाओं को अपेक्षित प्रगति लाने का निर्देश दिया गया। हाई स्कूल शिक्षकों की नियुक्ति रद्द किए जाने से शिक्षकों में रोष। झारखंड उच्च न्यायालय द्वारा नियोजन नीति 2016 को असंवैधानिक करार देते हुए शेड्यूल एरिया में हाई स्कूल शिक्षकों की नियुक्ति को रद्द किए जाने से आक्रोशित शिक्षकों द्वारा बुधवार को सरायकेला में विरोध प्रदर्शन किया गया। इस दौरान उन्होंने जिला में बहाल शिक्षकों की बहाली रद्द करने पर पुनर्विचार करने की अपील की है। पलामू में अठासी हजार दो सौ आठ लाभुकों का बनेगा कार्ड। डीसी पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने बुधवार को कहा कि राज्य में 15 नवंबर से झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना का शुभारंभ किया जाएगा। इसके तहत ऐसे लोग जिनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है और उनके पास किसी प्रकार का राशन कार्ड नहीं है, उन्हें एक रुपया प्रति किलो की दर से खाद्यान्न उपलब्ध कराया जाएगा। उपायुक्त ने कहा कि जिला में इस योजना के तहत अठासी हजार दो सौ आठ लाभुकों का चयन किया जाएगा।
जमशेदपुर में स्टील सिटी प्रेस के कर्मचारियों को तेरह प्रतिशत bonus. Steel city press limited में वित्तीय वर्ष 19-20 के लिए कर्मचारियों को तेरह प्रतिशत बोनस मिलेगा। बुधवार को बोनस समझौते पर प्रबंधन और जमशेदपुर प्रेस वर्कर यूनियन के बीच समझौता हुआ। इसके तहत कर्मचारियों को न्यूनतम तेईस हज़ार चौवन और अधिकतम इकतीस हज़ार सात सौ अस्सी रुपये बोनस के रूप में मिलेंगे। हटाए जाएँगे पुलिस गेस्ट हाउस दुष्कर्म कांड के अनुसंधानकर्ता। पुलिस गेस्ट हाउस में पुलिसकर्मी की नाबालिग बेटी से दुष्कर्म मामले में केस के अनुसंधानकर्ता को हटाया जाएगा। केस की समीक्षा के बाद यह तथ्य सामने आया है कि घटना के एक माह बीतने के बाद भी केस के अनुसंधानक को दुष्कर्म के मामले में तथ्यों की जानकारी तक नहीं थी। ऐसे में अनुसंधानक को हटाने का फैसला लिया गया है। एक माह में एचईसी के आवासों से अवैध कब्जा हटाए पुलिसकर्मी, डीजीपी। एचईसी के आवासों से पुलिस अफसरों व कर्मियों का कब्जा हटाने का आदेश डीजीपी एमवी राव ने दे दिया है। मामला संज्ञान में आने के बाद डीजीपी ने इस संबंध में रांची डीआईजी अखिलेश झा को आदेश दिया है। पुलिसकर्मियों के द्वारा अवैध तरीके से कब्जाए आवासों को एक माह के भीतर खाली कराएँ। साथ ही इन आवासों के किराए, बिजली व पानी के पूरा बिल का भी भुगतान कराया जाए। जेल में बंद gangster Sujit Sinha PLFI supremo Dinesh Gop से मिलकर व्हाट्सएप से ग्रुप वीडियो कॉलिंग कर झारखंड के व्यवसायियों को निशाना बना रहा है। रांची पुलिस की जांच में खुलासा हुआ है कि इसमें सबसे अहम भूमिका पीएलएफआई का उग्रवादी प्रेम गोप की है। प्लस टू स्कूलों के तबादले पर रोक का आदेश खारिज। झारखंड हाईकोर्ट ने राज्य के प्लस टू स्कूलों के तबादले पर रोक लगाने के आदेश को खारिज करते हुए कहा है कि शिक्षकों के तबादले पर निर्णय स्थापना समिति करती है। स्थापना समिति के निर्णय पर रोक लगाने का अधिकार मंत्री की नहीं है। बुधवार को प्लस टू स्कूल की ओर से दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत ने यह निर्देश दिया है। स्वास्थ्य मंत्री ने किया प्लाज्मा डोनेट कैंप का निरीक्षण। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने बुधवार को रिम्स स्थित प्लाज्मा डोनेशन कैंप का निरीक्षण किया। कैंप पहुंचकर उन्होंने अब तक प्लाज्मा दान के लिए आगे आए लोगों की जानकारी हासिल की। उन्हें ब्लड बैंक की ओर से जानकारी दी गई कि अब तक कुल 246 यूनिट प्लाज्मा में से 240 यूनिट प्लाज्मा लिखित मांग कर जरूरतमंद लोगों को उपलब्ध करवाया गया। नियोजन नीति को लेकर हेमंत सरकार के नियत में खोट, लुइस मरांडी। हेमंत सरकार की नियत में खोट है। उच्च न्यायालय में सरकार की ओर से नियोजन नीति पर मजबूती से समग्र तथ्यों को नहीं रखने की वजह से हाई स्कूल में नियुक्त शिक्षकों के अलावा रघुवर सरकार के कार्यकाल में की गई नियुक्ति पर आंच आई है। इसकी वजह से हजारों परिवार सड़क पर आने की स्थिति में आ गए हैं। उक्त बातें पूर्व मंत्री डॉक्टर लुइस मरंडी ने बुधवार को बयान जारी कर कहा। उन्होंने कहा कि हेमंत सरकार की मंशा नियोजन के नाम पर छलावा और राजनीतिक करने की रही है, जो उच्च न्यायालय के आदेश के बाद और परिलक्षित हुई है।
दूध में मिलावट की होगी जांच। सरकार ने खटालों में मिलने वाले दूध की शुद्धता की भी जांच करने का फैसला किया है। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर नितिन कुलकर्णी ने इसे लेकर आदेश जारी किया है। उन्होंने सभी अनुमंडल पदाधिकारियों और खाद्य संरक्षा पदाधिकारियों को पत्र भेजा है। प्रधान सचिव ने लिखा है कि प्रायः ऐसी शिकायत मिल रही है कि खटाल संचालकों द्वारा बिना लाइसेंस के केमिकल और पानी मिलाकर दूध की बिक्री की जा रही है।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.